नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको कन्हैया कुमार के बारे में बताने जा रहे हैं। कन्हैया कुमार देश में काफ़ी चर्चा और सुर्खियों में बने हुए हैं। कन्हैया कुमार 2019 का लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। वे बिहार के बेगूसराय लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। कन्हैया कुमार का जन्म जनवरी उन्नीस सौ सतासी में बिहार के बेगूसराय में हुआ। कन्हैया कुमार के पिता का नाम जयशंकर सिंह और माता का नाम मीना देवी है। जयशंकर इनके पिता जयशंकर सिंह को पैरालिसिस की बीमारी है और वे काफ़ी सालों से बिस्तर पर ही रहते हैं। इनकी माँ मीना देवी आंगनबाड़ी की कार्यकर्ता हैं। इनका पूरा परिवार के सभी सदस्य सीपीआई के समर्थक रहे हैं। बात करें कन्हैया कुमार सुर्खियों में तब आए जब वे जेएनयू के छात्र अध्यक्ष रह, रहे थे और वे राष्ट्र विरोधी नारे लगाने के आरोप में देशद्रोही का उनके ऊपर मामला दर्ज है। कन्हैया कुमार जवाहरलाल नेहरू के छात्र संघ के अध्यक्ष चुने गए और तब से वे काफ़ी सुर्खियों में बने रहे। कन्हैया कुमार 2015 में सितंबर में उन्होंने इतिहास रचते हुए जेएनयू के स्टूडेंट यूनियन का प्रेसिडेंट बने और पहली बार एआईएसएफ का कोई उम्मीदवार जेएनयू का प्रेसिडेंट बना। इनके माता-पिता का कहना है कि मेरा बेटा बेकसूर है, वह वर्तमान की राजनीति का शिकार हो गया है। कन्हैया कुमार इस वक्त बिहार के बेगूसराय का चुनाव लड़ रहे हैं और उनके सामने भाजपा के दिग्गज नेता गिरिराज सिंह चुनाव मैदान में हैं। यह मुकाबला काफ़ी रोचक होने वाला है, जिसके कारण बेगूसराय लोकसभा सीट बिहार की सुर्खियों में बना हुआ है। अब कन्हैया कुमार काफ़ी सुर्खियों में बने हुए हैं। कन्हैया कुमार बेगूसराय से चुनाव लड़ रहे हैं और वे सीपीआई के उम्मीदवार बनाए गए हैं। कन्हैया कुमार जेएनयू से निकलकर राजनीति में आ पहुँचे हैं और वो देश में काफ़ी चर्चित हो रहे हैं। कन्हैया कुमार जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से पीएचडी कर रहे हैं। कन्हैया कुमार राष्ट्र विरोधी नारों लगाने की वजह से देश में काफ़ी चर्चित हुए और काफ़ी सुर्खियों में रहे, जिसके कारण उनके ऊपर देशद्रोही का मामला भी दर्ज हो गया है। तो ये रहे दोस्तों कन्हैया कुमार, जो कि बेगूसराय लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।